हेलो फ्रेंड्स, मैं doctor Cecilia, welcome to Dr Akka's kitchen. आज की हमारी रेसिपी खीर की रेसिपी है और वो है laukikheer. Laukikheer जो है फटाफट जल्दी बनने वाली खीर है। तो आज हम जो है ये स्वादिष्ट खीर की रेसिपी देखेंगे। हमने इसमें मावा नहीं यूज़ किया है, condensed मिल्क भी यूज़ नहीं किया है, लेकिन फिर भी ये रबड़ीदार हमारी ये खीर बनने वाली है। तो चलो अभी रेसिपी की ओर। तो यहाँ पे मैंने ये मीडियम साइज़ की मैंने ये लौकी ली है, एकदम ये ताज़ी ताज़ी ये लौकी है। ये ऐसी ये पूरी ऐसी ही हरी होनी चाहिए और ये एकदम हाथ को हमें ये ऐसे ये कड़क लगनी चाहिए, तो ही ये एकदम ये ताज़ी ये ऐसी ये लौकी रहती है। तो laukikheer बनाने से पहले पहले हमें इसके ऊपर के जो है ये छिलके जो है निकाल लेने हैं। लौकी को अच्छी तरह से पहले हमें धो लेना है और फिर ये छिलके जो है इसके ऊपर के हमें पूरे जो है ये निकाल लेने हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये छिलके हमने पूरे निकाल लिए हैं और ये दोनों तरफ के जो नोक है इसको हमें काट लेने हैं। इसे लौकी, घिया, कद्दू, दूधी ये नाम से भी ये जाना जाता है। आपके रीजन में इसे क्या कहा जाता है कमेंट कीजिए फ्रेंड्स। तो ये देखिए एकदम ये ताज़ी हमारी ये दूधी निकली है, बीज भी बिल्कुल भी नहीं है इसमें। तो इसको अभी कद्दूकस कैसे करते हैं, मैं तो ये ताज़ी है इसलिए मैंने बीज के साथ ही मैंने इसको कद्दूकस कर लिया है, लेकिन अगर बीज होंगे तो फिर ये जो है बीज का जो पोर्शन है ये हमें निकाल लेना है। ऐसे सेंटर में से ऐसे काट के इसको हमें ये पूरा ऐसे ये निकाल लेना है। और ये जो बीज का जो पोर्शन हम निकाल रहे हैं इसको फेंकना नहीं है। ये आप इसको दाल में, सांभर में और इसकी सब्जी भी बना सकते हैं आप। तो ये ऐसा ही हमने निकाल लिया है इसके बीच में का पोर्शन और इसको अभी हमें कद्दूकस कर लेना है। और, और कद्दूकस करते समय जो है जो दूधी का जो कठिन पोर्शन है, कठिन भाग है, वो साइड से हमें इसको कद्दूकस कर लेना है। तो ये देखिए ये जो छोटा वाला जो ग्रेटर रहता है उससे मैं ये कद्दूकस कर रही हूँ। तो ऐसे छोटे-छोटे हमें ये कद्दूकस किए हुए ऐसे ये रेशे चाहिए, क्योंकि ये जल्दी खीर में जो है ये पक जाते हैं। और कितनी ताज़ी हमारी ये दूधी है देखिए। और ये जो है मैं बीज के साथ जो है इसको मैं कद्दूकस कर रही हूँ।
तो आप देख सकते हैं कितनी ताज़ी ये LAUKI है हमारी, एक भी बीज इसमें है नहीं। और जब भी आप कौन सी भी LAUKI की recipe आप बनाओगे तो तुरंत ही आपको इस्तेमाल करना है ये कद्दूकस किया हुआ LAUKI को, नहीं तो LAUKI जो है ये काली पड़ जाती है। तो यहाँ पे मैंने सब LAUKI को मैंने कद्दूकस कर लिया है और एक कितनी ताज़ी हरी हरी हमारी ये LAUKI दिख रही है। तो अभी खीर बनाने के लिए यहाँ पे मैंने पैन को जो है गैस के स्टोव पे मैंने रख दिया है और यहाँ पे मैं तीन टीस्पून में घी डालूँगी और घी अच्छी तरह से गर्म होने के बाद इसमें मैं जो है दो बड़े चम्मच Chironji डालूँगी, चारोड़ी जिसे कहते हैं, ये डालूँगी। चारोड़ी और Chironji के बगैर कौन सी भी खीर और मिठाई हमारी अधूरी है। इससे स्वाद जो है खीर और मिठाई जो भी हम बनाते हैं बहुत बढ़िया आता है। अभी चारोड़ी जो है Chironji हो, इसको जो है हमें अच्छी तरह से हमें पका लेना है। उसके बाद हमें एक चम्मच हमें इसमें किशमिश डालनी है। आपके चॉइस के हिसाब से आप इसमें ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं। किशमिश अच्छी तरह से फूल जाने के बाद इसमें अभी हमें एक चम्मच हमें बारीक कटा हुआ काजू और बारीक कटा हुआ हमें बादाम डालना। ड्राई फ्रूट्स को हमें अच्छी तरह से घी में भून लेना है। और अभी ये ड्राई फ्रूट्स और घी में हमने जो LAUKI को कद्दूकस किया था उसको अभी हमें डाल देना है। तो यहाँ पे मैंने ये डेढ़ कप मैंने ये LAUKI ली है कद्दूकस की हुई और ये LAUKI को घी के साथ हमें अच्छी तरह से हमें भून लेना है जब तक इसमें जो पानी है वो ड्राई हो जाता नहीं। और ये जो कलर है, हरा कलर आपको दिख रहा है, ये कलर जब तक ये दूधी का जो है, LAUKI का जो है ये चेंज नहीं हो जाता, तो ये हरा से जो है ये ऐसे ये सफ़ेद हो जाएगा, ट्रांसपेरेंट हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं एक दो मिनट के बाद जो है दूधी हमारा पूरा ये सूख चुका है पानी उसमें का, और ये जो कलर जो है ये चेंज हो चुका है। पहले ये हरा हरा लग रहा था और अभी ये पूरा ये ट्रांसपेरेंट और वाइट हो गया है। और ये खुशबू भी बहुत अच्छी आती है इसकी। तो हमें समझ लेना है अभी ये स्टेज पे हमें इसमें अभी दूध डाल देना है। और दूध जो हमें अभी डालना है यहाँ पे हमें गुनगुना करके हमें दूध डालना है, ठंडा दूध हमें बिल्कुल डालना नहीं है, नहीं तो दूध जो है ये फट सकता है। तो यहाँ पे मैंने एक लीटर मैंने यहाँ पे दूध लिया है और दूध को अच्छी तरह से हमें दूधी के साथ, LAUKI के साथ और ड्राई फ्रूट्स के साथ अच्छी तरह से हमें मिक्स कर लेना है। दूध को अच्छी तरह से हमें उबाल लेना है और एक बड़ी उबाल आने के बाद जो है हमें ढक्कन रख के दूधी और दूध को अच्छी तरह से हमें पका लेना है और दूध भी जो है हमारा एक चार पाँच मिनट के बाद जो है ये रिड्यूस हो जाएगा और कद्दूकस किया हुआ हमारा LAUKI जो है ये अच्छी तरह से हमारा ये पक जाएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने दूध जो डाला था पूरा ये कम हो चुका है और जो हमने LAUKI डाली थी, LAUKI भी अच्छी तरह से हमारी ये पक चुकी है। और हमारी खीर को और रबड़ीदार बनाने के लिए यहाँ पे मैं दो टीस्पून मिल्क पाउडर ले रही हूँ। हमने इसमें मावा, condensed मिल्क कुछ भी यूज़ किया नहीं है। और ये मिल्क पाउडर में अभी हमें थोड़ा सा गुनगुना दूध डाल देना है और इसको अच्छी तरह से मिक्स करके हमें इसका एक घोल बना लेना है, पेस्ट बना लेना है। और इसमें जो लम्स है, लम्स पूरे हमें निकाल लेने हैं। और ये जो हमारा खीर का जो मिक्सचर है, ये देखिए फ्रेंड्स कितना ये अच्छी तरह से ये रिड्यूस हो चुका है ये दूध हमारा। इसमें अभी हमें ये मिल्क पाउडर का जो हमने मिक्सचर बनाया है ये हमें इसमें डाल देना है। और ये मिल्क पाउडर और मिल्क का जो मिक्सचर है इसको अच्छी तरह से हमें मिक्स कर लेना है और थोड़ी देर तक हमें इसको पका लेना है, यानी ये अच्छी तरह से ये गाढ़ा हो जाएगा। और इसको और रबड़ीदार और गाढ़ा बनाने के लिए यहाँ पे हमारे घर में जो मलाई रहती है, क्रीम रहती है, वो आधी कटोरी मैंने इसमें डाल दिया है। और ये कम मीठा ही अच्छा लगता है तो मैंने यहाँ पे आधी कटोरी मैंने ये शक्कर डाली है। और इसको और खीर को टेस्टी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने ये जायफल डाला है। जायफल के बगैर कोई भी खीर मिठाई अधूरी है। और इसको अच्छी तरह से हमें मिक्स कर लेना है। आप देख देख सकते हैं फ्रेंड्स आप कितनी ये गाढ़ी हमारी ये खीर बनी है। और दूधी जो है, LAUKI जो है अच्छी तरह से ये पक चुकी है। आप आधा चम्मच हम इलायची पाउडर डाल देंगे। और ये जो खीर है अभी हमारी ये laukikheer फटाफट जल्दी बनने वाली यमी टेस्टी खीर जो है हमारी ये रेडी है। आप इसे गरम-गरम खा सकते हैं, ठंडा करके खा सकते हैं, गुनगुना ये खा सकते हैं। और इसको और थोड़ा सा टेस्टी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने केसर वाला दूध जो है इसमें डाल दिया है। मैंने यहाँ पे दूसरा कोई कलर यूज़ नहीं किया है। और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, डेढ़ कप LAUKI जो हमने कद्दूकस किया था, ये कितनी गाढ़ी हमारी ये खीर बनी है। तो ये खीर हमारी रेडी है। तो चलो अभी इसको हम सर्व करते हैं। तो मैं जो है इसको गर्मा गर्म मैं इसको ये खीर जो है ये सर्व कर रही हूँ।
तो ये गाढ़ी रबड़ीदार हमारी ये LAUKI ki kheer एकदम आसान है, जल्दी बनने वाली है। और आप इसे ये उपवास के वक्त, त्यौहार के वक्त आप इसको बना सकते हैं और बहुत ही जल्दी बनने वाली ये हमारी ये खीर है। और ये गर्मा गर्म है तो इसमें मैं थोड़ा सा घी और डालूँगी और इसको आप एंजॉय कर सकते हैं, मेहमानों को दे सकते हैं। थोड़े से हम बादाम डाल देंगे, उसे गार्निश करेंगे, थोड़े केसर के धागे डाल के हम इसको गार्निश करेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, और ये गर्म है इसलिए आपको ये थोड़ी सी पतली लग रही होगी, लेकिन ये ठंडी होने के बाद एकदम गाढ़ी और रबड़ीदार हमारी ये खीर बनती है। तो फ्रेंड्स, ये आज की मेरी रेसिपी आपको कैसे लगी, आप भी ये LAUKI ki kheer की बना के देखिएगा। मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। Thank you friends for watching.